सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम पहले डिफाइन कर लेते हैं कि FOMO क्या होता है। FOMO का मतलब होता है fear of missing out. Basically आपको डर होता है कि अगला बंदा जो है वो कहीं आगे ना निकल जाए या आप पीछे ना रह जाएं। अब ये हर चीज़ में हो सकता है। आप इसको वेल्थ क्रिएशन में भी बात कर सकते हैं, आप इसको किसी लाइफ की किसी अचीवमेंट के लिए भी बात कर सकते हैं, आप कर सकते हैं। आप छोटी से छोटी किसी चीज़ के बारे में सोच, अभी मैं आपको एक, एक बहुत पुराना मुझे एकदम से याद आ गया, वो एक स्टोरी है, वो मैं आपको सुनाता हूँ उसके बारे में भी। लेकिन आप किसी चीज़ के ऊपर भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आजकल क्रिप्टो को देखें कहाँ पहुँच गया, फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर्स, और ये दोबारा से FOMO का टाइम आ गया बहुत सारे लोगों के लिए। I would definitely advise people के आप देखें, बहुत सारे लोग होते हैं जिन्होंने पहली दफ़ा मिस्टेक कर ली होती है, दूसरी दफ़ा मिस्टेक कर ली होती है, अब जो दोबारा से एक आपको ट्रेंड नज़र आ रहा है, हो सकता है इसके अंदर आपके लिए अगेन कोई पहले से अगर आपने लेसन लर्न ना किया हो तो इसके अंदर अगेन कोई मसला हो सकता है। तो इस चीज़ को डेफिनेटली अपने दिमाग में रखें कि FOMO के अंदर आकर कभी भी कोई अपना डिसीजन ना लें। मैं आपको एक बड़ा बड़ी मज़े की स्टोरी सुनाता हूँ। ये बात है आज से कोई ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव ईयर्स बैक मैं यूके में होता था। यूके में हम लोग पढ़ रहे थे, एक स्मॉल टाउन था यूके में, हार्टफोर्डशायर, और मेरी यूनिवर्सिटी का नाम था यूनिवर्सिटी ऑफ हार्टफोर्डशायर। तो उसमें हम लोग पढ़ रहे थे। आ, कुछ क्लोज फ्रेंड्स थे जिसमें इंडियन भी थे, पाकिस्तानी भी थे। अब उसके अंदर हम लोगों का आना जाना जो यूनिवर्सिटी होता था वो नॉर्मली पैदल जाते थे, क्योंकि जो बस का जो रूट होता था उसमें एक पाउंड लगता था I think उस टाइम पर, और ऑलमोस्ट कोई दस मिनट का रास्ता बस से होता था, और अगर आप पैदल जाते थे तो आपको half an hour to forty minutes लगते थे पैदल जाने में। तो लेकिन ऑफ कोर्स टाइम वैल्यू तो उस वक्त आइडिया ही नहीं था, और हमें एक एक पाउंड बहुत इंपॉर्टेंट होता था, तो पाउंड बचाते थे और वॉक करके जाते थे। तो मेरे साथ मेरे कुछ दोस्त होते थे और कुछ लोग लंदन से भी आते थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा दूर नहीं था ये हार्टफोर्डशायर, तो कुछ लोग लंदन से भी क्लासेस लेने आते थे। तो जो लोग लंदन से आते थे उनके उन, उनके जो स्टॉप बनता था वो ये एस्डा बनता था। एस्डा अगर आप लोगों को यूके का नहीं आइडिया तो यूएस के अंदर जो वॉलमार्ट है, जो बड़ा एक स्टोर है वहाँ का सबसे बड़ा एक कह सकते हैं टेस्को और एस्डा टाइप की जगह होती है, तो वो स्टॉप बनता था। और वहाँ से हम लोग कभी-कभी एक साथ चल के आते थे, क्योंकि मेरा रास्ता मेरा घर रास्ते में पड़ता था, तो मैं कभी-कभी जो मेरे फ्रेंड होते थे वहाँ रुकते थे और हम लोग साथ में फिर मिल के चल के आते थे। एक दिन इसी तरह से हुआ और आ, हम लोग पिक करने आ रहे थे, पिक क्या करने आ रहे थे, मैं रास्ते में था और मेरे साथ एक और दोस्त था, और हम दो दोस्त जो कि लंदन से आ रहे थे वो आ, उनको मैं आ, मैंने रास्ते में मिलना था और हम लोग फिर साथ में यूनिवर्सिटी चलते। उन दोनों दोस्तों ने मुझसे कहा कि यार तुम लोग एक काम करो, आ, तुम लोग डायरेक्ट यूनिवर्सिटी पहुंच जाओ, हमें एक गाड़ी की लिफ्ट मिल गई है तो हम लोग वहाँ डायरेक्ट पहुँच जाएंगे। हमने कहा ठीक है। अच्छा, अब हम जब यूनिवर्सिटी पहुँचते हैं तो मेरे पास कॉल आती है आ, मेरे एक और दोस्त की, जो जिन में जिन, जिन दो में से किसी एक, एक जिसने मुझसे कहा था कि पहुंच जाओ यूनिवर्सिटी। तो वो हम लोग लाइब्रेरी भागते भागते जाते हैं, वो कहते हैं बहुत जल्दी आ जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और बड़ा सरप्राइज़ है और किसी को और को नहीं बोलना। मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है। हम पहुंचते हैं वहाँ पर यूनिवर्सिटी, तो उन लोगों के रंग अजीब हुए हुए होते हैं, अजीब हाल हुआ हुआ होता है, बिल्कुल मतलब आपकी सोच होगी कि क्या सिचुएशन थी।
अब स्टोरी क्या थी कि स्टोरी इस तरह से थी कि मैं ये इसलिए बता रहा हूँ आपको कि जब बंदा FOMO के अंदर आता है, जब बंदा डिसीजन मेकिंग में अपनी उस चीज़ को इन्वॉल्व कर लेता है जिसके अंदर उसकी जो नीड्स होती हैं वो पीछे रह जाती हैं और सिर्फ वांट्स आगे आ जाती हैं। तो जब वांट्स आगे आ जाती हैं और उसके अंदर किसी और से आगे बढ़ने वाली जो चीज़ होती है, या लेट से इस केस के अंदर उसको ये था कि यार ये जो जो चीज़ें मुझे मिल रही हैं ये कहीं और मुझको बहुत एक्सपेंसिव मिलेंगी तो मैं अभी ले लेता हूँ ताकि और मैं लोगों को दिखा सकूँ। उसने हमें कॉल भी इसीलिए की थी कि हमें वो दिखा सके। बड़ा मतलब फ़नी इंसिडेंट था। अब हम सोचते हैं तो याद आता है तो हम लोग जब बात करते हैं तो बहुत हंसी आती है, लेकिन उस टाइम पर बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया था हम लोगों का, मतलब मेरे फ्रेंड्स का। हुआ ये था कि उनको स्टॉप के ऊपर एक एक गाड़ी रुकी और उसने कहा कि देखो ये हमारे पास इस बैग के अंदर हमारे पास एक कैमरा है और एक मोबाइल फ़ोन है। तो ये जो कैमरा और मोबाइल फ़ोन है बिल्कुल लेटेस्ट मोबाइल फ़ोन और कैमरा थे, तो उस टाइम पर उसकी जो कॉस्ट बन रही थी I don't know, मेरे ख्याल से कोई हज़ार डेढ़ हज़ार पाउंड के करीब की कॉस्ट बन रही थी। और जो जो वो ऑफ़र कर रहे थे वो कह रहे थे कि आप तीन चार सौ पाउंड के अंदर दे देंगे हम आपको। और क्यों दे देंगे, उन्होंने कहा बस देखो ये हमारे पास ऐसे ही है। अब प्रॉबेबली वो ये शो कर रहा था कि हमारे ये चोरी का है लेकिन आपको हम फ्री कर देंगे। अब देखें ये बिल्कुल भी इंडोर्समेंट नहीं है मेरी तरफ से कि कोई इस तरह की चीज़ ख़रीदे, लेकिन क्योंकि वो टाइम ऐसा था, किसी के पास इस तरह का मेरे ख्याल से अकल शायद मुश्किल है कि वो हो कि आप किस तरह की चीज़ को ख़रीदना चाहिए, किस तरह की चीज़ नहीं ख़रीदना चाहिए। उन लोगों ने एग्री कर लिया था कि हम ये ख़रीद लेंगे। उन्होंने कहा अच्छा यार जल्दी करो, ये ना हो कि कोई और आ जाए। उन्होंने एक अर्जेंसी की सिचुएशन क्रिएट कर दी थी। जो लोग जो लोग दो लोग वो बेसिकली दो लोग गाड़ी में बैठे हुए थे और मेरे जो दो दोस्त थे उनको पीछे गाड़ी में बैठा लिया था कि गाड़ी के अंदर बैठकर जो है ना हम बात कर लेते हैं। अच्छा, उन्होंने कैमरा देखा, उन्होंने मोबाइल देखा, उन्होंने सब कुछ देख कर जो है कंफर्म कर दिया कि सब कुछ ठीक था। और उसके बाद उन्होंने कहा कि यार हमारे पास पैसे नहीं हैं, तो एक काम करते हैं, यूनिवर्सिटी की हम जो जो कैश मशीन है वहाँ जाते हैं और वहाँ से पैसे निकाल के तुम्हें पैसे दे देंगे। उसने बोला, उन्होंने बोला ठीक है लेकिन जल्दी करो जो भी करना है। अगेन अर्जेंसी की एक एक अर्ज थी उन उनकी तरफ से कि आप एज सुन एज पॉसिबल जो भी करना है जल्द से जल्द करें। बैग अपने पास रखा उन्होंने, बैग में दिखा दी थी चीज़ें, बैग अपने पास रखकर और फिर वो लोग गए वहाँ पर लाइब्रेरी, लाइब्रेरी के पास हमारा कैश मशीन थी, कैश मशीन से पैसे निकाले, पैसे उनको दिए, दोबारा एक दफ़ा देखा और बैग को लेकर फ़ौरन भाग गए। अच्छा, अगेन अर्जेंसी उनको थी लेकिन अर्जेंसी हमारे दोस्तों को भी थी कि वो शो कर रहे थे कि यार उनको अर्जेंसी है तो हमें भी कोई जल्दी है, बहुत जल्दी ये सामान लेके हमें आना है। अब जब वो सामान लेकर आए लाइब्रेरी में, हम लोग थोड़ी देर में पहुंच गए थे, लेकिन वो जो सामान खोल के देखा उन्होंने तो उसके अंदर ईंटें थी, ब्रिक्स। तो आ, अच्छा, अब खैर वो बात तो अब अब जब बात करते हैं तो मजाक थी, और उस टाइम पर हम हमें भी हंसी तो आ रही थी कि यार ये किस तरह से बेवकूफ़ बने लोग कि उसके अंदर जो चीज़ उनको दिखाई वो उसी वेट का एक और आइडेंटिकल बैग लेकर ऑलमोस्ट 400-500 पाउंड का नुकसान हुआ उसके अंदर और उसके बाद वो लोग तो चले गए और शो ये किया था कि इसके अंदर तकरीबन कोई 2000 पाउंड की या डेढ़ हज़ार पाउंड की डिवाइसेस हैं। ये होता है FOMO कि जब आपके दिमाग में आ, कुछ ऐसी चीज़ आ जाए कि आपको किसी से आगे निकलना है या मैं पीछे ना रह जाऊं, तो उस केस के अंदर जब आप कोई अपने डिसीजंस लेते हैं FOMO के अंदर, फियर ऑफ मिसिंग आउट की कंडीशन के अंदर, तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है। अच्छा, अब पुरानी बात अगर करें तो मुझे याद पड़ता है कि अब जब वैसे तो मैंने यूके से आज तक पैसे पाकिस्तान नहीं भेजे थे, लेकिन अगर पैसे उस ज़माने में मैं याद करूं जो लोग भेजते थे वो बैंक के थ्रू भेजते थे या लेट से जो हवाला होता था इसके थ्रू भेजते थे। तो आजकल के ज़माने में इतनी अच्छी ऐप है taptapsend, अगर उसके थ्रू आप अपने अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हैं, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, कहीं भी पैसा भेजना चाहते हैं, चाहे आप यूके से भेज रहे हो, यूरोप से भेज रहे हो, uae से भेज रहे हो, आपके लिए बहुत अच्छी ऐप है। घर पे बैठकर ऐप के थ्रू आप पैसे भेज सकते हैं, अच्छे रेट्स मिलते हैं। मैंने रेट्स भी चेक किए थे और बहुत जल्दी पहुंचते हैं। मेरे अकाउंट के अंदर विद इन अ फ्यू आवर्स पैसे पहुंच गए थे। taptapsend का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप उसको जाके देख सकते हैं। 25 दिरहम्स या ten dollars, ten euros, ten pounds का आपको referral bonus भी मिल सकता है अगर पहली ट्रांजैक्शन मेरा कोड को यूज़ करते हुए करते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। Now let's get back to the video. इसी तरह से अब इस इस इंसिडेंट को हम लेकर आते हैं। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने क्रिप्टो के अंदर पैसे डुबोए और ना सिर्फ क्रिप्टो के अंदर, रियल एस्टेट के अंदर पैसे डुबोए और ना सिर्फ रियल एस्टेट में, ऑफकोर्स stocks के अंदर भी पैसे डुबोए। तो ये तो इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनके थ्रू आप पैसे डुबो सकते हैं, लेकिन फैक्टर होता है आपका FOMO का। आपको चीज़ें समझ नहीं आती, आप आपने सही से स्टडी नहीं किया होता, एक सिस्टम नहीं बनाया हुआ होता। आज हम वेल्थ जो जो वेल्थ क्रिएशन सिस्टम है उसकी बात करेंगे। अब मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। मेरा एक दोस्त था जिसने डायरेक्ट इन बिटवीन कोविड, जब हंड्रेड परसेंट सब कुछ बंद था, उस टाइम पर उसने एक डील की थी यहाँ पर uae के अंदर और तकरीबन कोई टू पॉइंट सेवन मिलियन का उसने विला लिया था। और जिस टाइम पर ऐसा एक जो जो एक्शन था वो करना बहुत ज़्यादा मेरे ख्याल से ब्रेवरी की बात थी कि इस तरह का एक्शन उसने ले लिया था। और उससे पहले कि उसके जो फाइनेंशियल डिसीजन थे कोई कोई इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन उसने जो टू पॉइंट सेवन मिलियन का जो जो विला लिया, उसके बाद से उसकी प्राइस सिर्फ और सिर्फ ऊपर गई है। उसके अंदर उसने कोई आ, मेरे ख्याल से अब तो बेच दिया है, लेकिन 2.7 से 4.5 मिलियन दिरहम्स का उसने विला बेचा था और ये चीज़ भी उसने मॉर्गेज की थी। आप इमेजिन करें कि उसने अपने पैसे ऑलमोस्ट कोई छः सात सौ, छः, छः सात लाख दिरहम लगाए होंगे और उसके ऊपर उसने दो तीन साल उसने उस विला को रखा और उसके प्रॉबेबली वन मिलियन के करीब उसका रेंट के प्लस उसका जो, जो, जो भी शुरू का खर्चा था वो आया होगा और उसके बाद four point five million pound dirhams का उसने बेचा अपना विला। तो he did a very like good thing अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए उसने बहुत अच्छे पैसे बनाए। लेकिन अगेन इस केस के अंदर भी जो जो सिस्टम है वो नहीं बना। सिस्टम नहीं बना मतलब अब अगर उसके पास वो पैसे आ गए तो अब उसको नहीं पता कि अब क्या करना है। अगर वो बेवकूफ़ होगा तो प्रॉबेबली उसी तरह की किसी प्रॉपर्टी के अंदर invest करके हो सकता है वो कोशिश करे कि अगले तीन साल के अंदर दोबारा मुझको उसी तरह की आ, का रिटर्न मिल जाए, लेकिन ऐसा प्रॉबेबली नहीं होगा। हो सकता है कम रिटर्न मिले, हो सकता है ना मिले, हो सकता है कुछ और सिचुएशन हो जाए। तो ये हर दफ़ा नहीं होता। जब तक कि आपका सिस्टम नहीं बना होगा, आपका वेल्थ क्रिएशन का सिस्टम नहीं बना होगा, जब तक ये चीज़ सही नहीं होगी। अगर मुझसे पूछें तो मेरे लिए वो, वो केस भी सही नहीं था और ये केस अच्छा है, लेकिन ये केस मेरे लिए मैं शायद उसको रेप्लिकेट करना चाहूँगा कि मेरे लिए कोई इस तरह का सिस्टम बन जाए कि मुझे मंथली पैसे आते आ, आ, आना शुरू हो जाएं, या लेट से मुझको जो मैं इन्वेस्टमेंट्स कर रहा हूँ उसको रोटेशन करने रोटेट करने के लिए उस पैसों को कोई सिस्टम बन जाए। ये नहीं हो सकता कि मेरे पास 2.7 मिलियन का कोई विला वो 4.5 मिलियन का हर दफ़ा मैं इस तरह की डील कर लूँ और हर दफ़ा इसी तरह से होने लगे, क्योंकि अगर ये अगर ये तो ये सिस्टम बन जाता तो वेल एंड गुड, लेकिन अगर नहीं बनता तो मुझे इस चीज़ के ऊपर खुश नहीं होना चाहिए। ये एक आपकी लक फैक्टर थी जिसने आपको इतना बड़ा एक प्रॉफिट दिया। सो इस तरह के जो प्रॉफिट्स होते हैं ये मेरे लिए कोई इतने ठीक है, I am happy कि इस तरह की कोई चीज़ हो जाती है, लेकिन अगर जब तक कोई सिस्टम नहीं बना होगा तो मैं इसके अंदर कॉन्फिडेंट नहीं होऊंगा। जब कोई सिस्टम बन जाएगा, लेट से अगर मैं कोई प्रॉपर्टी लेकर उसको रेंट आउट करता हूँ और उसके बाद उससे मुझे कैश फ्लो जनरेट होता है और फिर उसके कुछ पैसे जमा करके और अपने कुछ पैसे डाल के दोबारा कोई प्रॉपर्टी ले लेता हूँ और उससे फिर कैश फ्लो जनरेट करना शुरू करता हूँ और फिर लेट से पाँच छः साल बाद मैं एक और प्रॉपर्टी ले लेता हूँ, और ये जब मैं एक साइकिल कंप्लीट कर रहा हूँ उस टाइम पर मुझे कॉन्फिडेंस भी आएगा और उस टाइम पर मुझको लगेगा कि यार हाँ ये एक सिस्टम बन गया है, तो उस सिस्टम के ऊपर मैं रिलाई कर सकता हूँ। लेकिन लक के ऊपर कोई चीज़ भी होती है तो मैं उस चीज़ को आ, आ, इतना कोई आ, उसके लिए मैं खुश तो डेफिनेटली होऊंगा अगर मुझे प्रॉफिट मिल जाता है, लेकिन मैं उसकी वजह से कॉन्फिडेंट शायद फील ना करूँ। इसी तरह से बहुत सारे लोग गोल्ड में invest करते हैं। इसी तरह से आजकल गोल्ड की प्राइस अगेन ऊपर जा रही है तो फिर लोग कह रहे हैं कि यार गोल्ड खरीदने का टाइम हो गया। तो क्यों खरीदने का टाइम हो गया? आपने कौन सा सिस्टम बनाया हुआ था कि गोल्ड को आपने इसको कोई एसआईपी करनी थी या आपको हर महीने खरीदना था, हर साल खरीदना था? क्यों खरीदना है आपको? क्योंकि वो सिर्फ आपको इसलिए नजर आ रहा है कि ऊपर जा रहा है तो आपको खरीदना है। इसी तरह से क्रिप्टो आजकल बिटकॉइन 45,000 डॉलर्स का हुआ हुआ है। I don't know कि ये वीडियो कब कब अपलोड होगी, लेकिन इस वक्त फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर्स का हो गया। तो क्या दोबारा से वो सिक्सटी थाउजेंड डॉलर की तरफ जाएगा? तो आपने ये सोचकर दोबारा से बिटकॉइन के अंदर invest करना है। क्या थीसिस है बिटकॉइन में invest करने का, या क्या थीसिस है गोल्ड में invest करने का, या क्या थीसिस है किसी भी स्टॉक के अंदर invest करने का? वो आपका अगर सिस्टम डिफाइन नहीं करेगा जब तक आप उसके अंदर स्पेकुलेटिव सिर्फ इन्वेस्टमेंट कर रहे होंगे या स्पेकुलेशन कर रहे होंगे और कोई रिजल्ट ओरिएंटेड काम नहीं करेंगे। उसके अंदर आप चार्ट्स देखकर ऊपर नीचे हो, होते हुए चार्ट्स देखकर सिर्फ और सिर्फ invest करोगे। इसी तरह से प्रॉपर्टीज़ का होता है, कोई प्रॉपर्टीज़ आपको एक भेड़ चाल है, लोग खरीद रहे हैं, let's say off plan properties खरीद रहे हैं या वैसे ही कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो आप भी खरीद लेंगे। सो अगेन अगर आपके पास कोई सिस्टम नहीं होगा तो आपके जो परचेज डिसीजंस होंगे या इन्वेस्टमेंट्स के जो डिसीजंस होंगे वो सिर्फ और सिर्फ गट फीलिंग की बेसिस पर होंगे, या फिर किसी की जो एडवाइस होगी, अगर किसी ने आपको ऑनलाइन एडवाइस दे दी या वैसे ही आपने किसी का सुन लिया, कोई इस तरह की बात हो गई तो उसकी बेसिस पर होगा। इसी तरह से लोग कैरियर के अंदर भी लोग कर रहे होते हैं कि जो जो भेड़ चाल होती है उसी तरफ जा रहे होते हैं। अपनी जो अपना जो सिस्टम होता है या अपने हिसाब से सिस्टम बनाने का मतलब क्या है मेरा, ये आप किसी भी चीज़ को स्टडी करते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप बिटकॉइन में invest ना करें, अगर आपका सिस्टम बना हुआ है बिटकॉइन का, आपको समझ में आता है क्रिप्टो करेंसी, तो आप well and good go ahead. Although कि मैं नहीं आ, समझता ना मैं करता हूँ, तो इसलिए अगर आपको करना है तो आप करें, लेकिन मैं सिर्फ इसलिए एक वार्निंग दे रहा हूँ यहाँ पर क्योंकि इस वक्त दोबारा से FOMO क्रिएट होगा। अगर बिटकॉइन की प्राइसेस ऊपर जाना शुरू होती हैं, क्रिप्टो करेंसी की प्राइसेस ऊपर जाना शुरू होती हैं, तो वहाँ पर लोग फिर दोबारा से पंप एंड डंप भी कर सकते हैं। बहुत सारे कॉइन्स इस तरह के होते हैं, कोई उसके अंदर मुझे सिस्टम नज़र नहीं आता ज़्यादातर लोगों का जो कि क्रिप्टो करेंसीज के अंदर invest कर रहे हैं, या इवन बहुत सारे लोग जो आजकल पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज अगेन ऊपर जा रहे हैं, तो लोग वहाँ पर मुझे यूट्यूब चैनल्स के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ इस तरह की नज़र आ रही हैं जिसके अंदर लोगों को अर्ज होती है कि अब इन्वेस्टमेंट करनी है स्टॉक एक्सचेंज के अंदर क्योंकि ये ऊपर जा रहे हैं। तो अगेन प्रॉब्लम वही है, आप अपना सिस्टम बनाएं, सिस्टम जब बनाएंगे तब जाके आपको चीज़ें समझ में आएंगी, पढ़ेंगे उसको, क्योंकि स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट या कोई भी किस्म की किसी भी किस्म की इन्वेस्टमेंट करेंगे उसमें आपको बहुत टाइम लगता है उस चीज़ को सस्टेनेबली ग्रो करने के अंदर। मैं personal finance के ऊपर वीडियोस बनाता हूँ, प्रोडक्टिविटी के ऊपर वीडियोस बनाता हूँ, passive income के ऊपर मल्टीपल मैंने वीडियोस बनाई है। अभी मैंने एक वीडियो बनाई थी कैसे मैंने अपनी eight streams of passive income और साइड हसल्स को मिलाकर मेरी एक स्ट्रीम्स बन बनना शुरू हुई हैं फ्रॉम my single salary. वो मैंने उस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल में बात की थी, यहाँ पर उस वीडियो का लिंक लगा दिया। इसके अलावा मैंने एक आ, एक एक uae बेस्ड platform है smartcrowd का, उसके ऊपर मल्टीपल वीडियोस बनाई है। एक लास्ट वीडियो जो मैंने बनाई थी उसका लिंक यहाँ पर लगा दिया जो कि क्राउड फंडेड प्रॉपर्टीज़ के ऊपर डील करती है। यहाँ पर उस वीडियो का लिंक लगा दिया। कैसी लगी वीडियो प्लीज़ मुझे बताइएगा। Thanks for watching the video, bye bye.